नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे बांग्लादेश वुमेन और इंडिया वुमेन के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। dream11 एनालिसिस देखेंगे, dream11 की टीम भी हम आपको बताने वाले हैं, dream11 की टीम भी साथ में चल के देखेंगे और साथ ही साथ डिफरेंट प्लेयर के बारे में बात करेंगे। आपको पता है भाई, जब भी फर्स्ट मैच होता है तो विनिंग के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं और फर्स्ट मैच में लोग गलत टीम भी काफ़ी ज़्यादा बना रहे होते हैं, क्योंकि आज का फर्स्ट मैच है। मैंने देखा कैप्टनसी परसेंटेज भी कुछ गलत प्लेयर्स का हमें ऊपर देखने को मिल रहा है और कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बुरी तरीके से इग्नोर हो रहे हैं। तो लो सिलेक्शन वाला कौन सा प्लेयर आज के हमारे काम का रहने वाला है, कौन सा प्लेयर कमाल करेगा, जीएल में किसे कैप्टन करना है, 20 टीम्स के अंदर किसे कैप्टन हम कर सकते हैं, ये सब दोस्तों आज के मैच के बारे में हम बात करेंगे। उसके पहले मैं आपको बता देता हूं कि यार अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो ना, जो भी मेरा दोस्त पहली बार वीडियो देख रहा है तो सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आए तो लास्ट तक रुकना, लास्ट तक अगर आपको पसंद आती है तो लास्ट में जाके आप लाइक भी कर सकते हैं। चलिए सीधा मैच के बारे में बात कर लेते हैं। उसके पहले मैं आपको बता देता हूं यार थोड़ा सा और इंपॉर्टेंट बात, टेलीग्राम चैनल टेलीग्राम चैनल के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। CricBrain नाम का टेलीग्राम चैनल है, आपको ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हैं। क्यों ज्वाइन करना है? क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलती है। साथ ही साथ टॉस के बाद जो भी कोई फाइनल अपडेट होता है, मान लीजिए फर्स्ट मैच है, कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर जो आप समझ रहे हैं कि भाई मैच के अंदर डेफिनेटली खेलेगा, वो इंजर्ड होता है या मैच के अंदर नहीं खेलता है, उसकी अपडेट भी आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे मिल जाती है। नोटिफिकेशन ऑन कर लें तो आपके पास हर वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाएगा। चलिए सीधा मैच के बारे में बात कर लेते हैं। शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम में मैच है जो कि ढाका में है। और अगर आप दोस्तों यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे पिच रिपोर्ट भी हम देखेंगे। उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ, इंडिया वुमेन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इंडिया वुमेन स्ट्रॉन्ग है तो प्रेडिक्शन तो हम देखेंगे ही, मैं चलो बाद में आपको बताता हूँ। पहले हम देख लेते हैं लास्ट थ्री मैचेस में क्या हुआ है। लास्ट थ्री मैचेस 105 बने, 101 बने, 140 बने। women matches में अगर आपको पता होगा तो बहुत ज़्यादा हाई स्कोर देखने को नहीं मिलता है। इंडिया अगर बैट फर्स्ट करती है तो कंपेरेटिवली थोड़ा बढ़िया स्कोर देखने को मिल सकता है। 140 से 150 भी इंडिया जा सकती है, 140 से 150 इंडिया जा सकती है। लेकिन अगर बांग्लादेश फर्स्ट बैट कर रहा है तो बांग्लादेश की बैटिंग में दम नहीं है यार, उतना दम नहीं है। एक प्लेयर जरूर बहुत कमाल की है जो उनकी विकेट कीपर है, टीम के कैप्टन भी हैं, इसके अलावा बाकी प्लेयर्स उतने बेहतर नहीं है। तो बांग्लादेश से मैं उम्मीद कर रहा हूँ भाई 100 से 120 के बीच स्कोर कर सकती है। बाकी इंडिया थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर करेगी तो इंडिया के प्लेयर्स को, इंडिया के बैट्समैन और ऑलराउंडर्स को आप थोड़ा ज़्यादा अपनी टीम में ट्राई करें। बाकी लास्ट थ्री मैचेस के स्कोर स्कोर कार्ड आपने देखे हैं, पेसर्स ने तेरह विकेट निकाले हैं, स्पिनर्स ने बारह विकेट निकाले हैं। मैं हमेशा आपसे कहता हूँ भाई क्वालिटी बॉलर को आपको इग्नोर नहीं करना है, इग्नोर नहीं करना है, चाहे वो स्पिनर हो चाहे वो पेसर हो। और women matches में जनरली आप देखते हैं स्पिनर्स बहुत बेहतर करते हैं और बांग्लादेश की पिच है, स्पिनर्स अच्छा करेंगे, लेकिन स्पिनर्स के चलते आप फास्ट बॉलर जो क्वालिटी फास्ट बॉलर उसको इग्नोर ना करें। नो डाउट स्पिनर आज के मैच में थोड़ा ज़्यादा बेहतर करते हुए नजर आएंगे। आप बांग्लादेश की वो सीरीज़ भी देख रहे हैं, बांग्लादेश और अफगानिस्तान की जो बांग्लादेश में सीरीज़ चल रही है वहाँ पर भी स्पिनर्स ने काफ़ी अच्छा किया है। इस मैच में भी स्पिनर्स के चलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और बांग्लादेश के पास भी अच्छे स्पिनर है, बांग्लादेश के पास भी अच्छे स्पिनर हैं और इंडिया कुछ बॉलर्स को मिस जरूर करेगी, कुछ बॉलर्स इंडिया की टीम में नहीं है जो इंपॉर्टेंट इंडिया के लिए हो सकते थे। पिच रिपोर्ट की बात करें, बैटर सरफेस है और साथ ही साथ स्पिनर्स को सपोर्ट रहने वाला है। तो वही मैंने आपको बताया भाई, बांग्लादेश में जो सरफेस होती है स्पिनर्स को फेवर करती है, तो स्पिनर्स आपकी आपकी टीम में रहना चाहिए। बाकी जो क्वालिटी पेसर्स हैं जिनको ज़्यादा से ज़्यादा टीम में मौका मिलेगा, पूरे चार ओवर्स कंप्लीट होंगे, उनको भी आपको अपनी टीम में रखना है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर तो फिलहाल काफ़ी ज़्यादा लो देखने को मिल रहा है, 107 है, लेकिन मैंने आपको बता दिया इंडिया फर्स्ट बैट करती है तो थोड़ा सा हाई स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। बांग्लादेश अगर करती है कंपेरेटिवली थोड़ा लो स्कोर ही देखने को मिलेगा। चलिए पॉसिबल 11 के बारे में बात कर लेते हैं। बांग्लादेश की ये पॉसिबल 11 है, हो सकता है भाई कुछ चेंजेस हमें देखने को मिले, हो सकता है पॉसिबिलिटी है क्योंकि फर्स्ट मैच है और टॉस के बाद ही हमें एकदम कंफर्म होगा। फिलहाल तो पॉसिबल 11 ये है, अगर कोई चेंजेस होता है तो उसके साथ अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। बाकी यहाँ से दोस्तों आपको एक बात ध्यान रखना है, एक बात ध्यान कौन सी रखना है, इंडिया के जो बैट्समैन है वो भी स्पिनर्स पे स्ट्रगल करते हैं, उतना बेहतर नहीं खेलते हैं। इंडिया वुमेन की अगर आपने टीम देखी होगी, स्मृति मंधाना भी स्ट्रगल करती हैं, साथ ही साथ कई बार शेफाली वर्मा भी स्पिनर्स पे फंसती हुई नजर आती हैं, जेमिमा अच्छा खेलती है, हरमनप्रीत अच्छा खेलती हैं। बाकी कुछ जो बॉलर्स हैं, कुछ बैट्समैन हैं वो स्पिनर्स पे फंसते हुए नजर आते हैं। तो जो भी यहाँ पे आपको स्पिनर देखने को मिल रहे हैं, रुबैया खान एक डिफरेंट स्पिनर आपकी टीम में होंगी, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, बहुत ही कम है, अंडर 19 की प्लेयर है और रिसेंटली अगर आपने रिकॉर्ड देखा होगा तो ठीक है, अभी तक टी ट्वेंटी I में उतना बेहतर नहीं किया है, लेकिन फिर भी बढ़िया बॉलर हैं, आप अपनी टीम में रख सकते हैं। बाकी फाहिमा खातून भी आज के मैच में इंपॉर्टेंट हो सकती हैं अगर फर्स्ट बैट फर्स्ट बॉल आती है बांग्लादेश की, नाहिदा अख्तर और संजीदा अख्तर। तो यहाँ पे आप देखोगे चार क्वालिटी स्पिनर्स हैं बांग्लादेश के पास, चार क्वालिटी स्पिनर हैं, इसका मतलब स्पिन फ्रेंडली पिच होगी, हमें ऑलरेडी पता है। तो इंडिया के भी विकेट्स गिरेंगे, इंडिया के भी विकेट्स गिरेंगे, इसका मतलब बांग्लादेश के कुछ बॉलर्स आपको अपनी टीम में रखना है। चलिए सीधा प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। फरगना हक एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस, 74 मैचेस खेले हैं और मोस्ट एक्सपीरियंस प्लेयर है टीम में, 18 का एवरेज है और ज़्यादा कुछ नहीं किया। रिसेंट फॉर्म तो बहुत ही ख़राब है, बहुत ख़राब है रिसेंट फॉर्म। और मैं चाह रहा हूँ कि भाई फरगना हक हालांकि ओपनिंग बताया, लेकिन ये फर्स्ट डाउन, वन डाउन या टू डाउन करती हैं। रिसेंट फॉर्म ख़राब है, रखना थोड़ा सा रिस्की होगा, रखना रिस्की होगा। मॉन्स्टरी को रखना थोड़ा सा सेव होगा क्योंकि रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा ठीक चल रहा है। बाकी मैंने पिछले कुछ मैचेस देखे, उतना अच्छा नहीं किया, उतना अच्छा नहीं किया है, तो हम फिलहाल टीम में नहीं रख रहे हैं। बाकी स्मॉल लीग में अगर आपको रखना है तो फर्स्ट बैट में रख लेना, फर्स्ट बैट में हो सकता है बैटिंग ऑर्डर ओपनिंग नहीं है, जहाँ तक ओपनिंग नहीं आएंगी, वन डाउन या टू डाउन आएंगी तो ऊपर के बैट्समैन जो जल्दी से आउट होंगे तो फिर फरगना अच्छा कर सकती हैं। शमीमा सुल्ताना के बारे में बात करें, 14 का एवरेज और विकेट कीपिंग सेक्शन में देके रखिए तो भाई विकेट कीपिंग सेक्शन में हम इतने प्लेयर्स को तो अपनी टीम में नहीं रख पाएंगे, इनकी जो कैप्टन है उनके साथ हम जाएंगे, शमीमा सुल्ताना नहीं है। बाकी यशिका भाटिया भी हमारे पास चॉइसेस है, तो शमीमा को हम ट्राई नहीं करना है। मॉस्टरी के बारे में बात करें, 12 का एवरेज है, एवरेज उतना बेहतर नहीं है क्योंकि ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं, ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे तो 30 रन बनाए, 18 रन बनाए, 17 रन बनाए। तो स्मॉल लीग में अगर थोड़ा सा सेफ जाना है तो मॉस्टेरी को रख लो, बेहतर प्लेयर के जा, साथ जाना है तो फरगन हक को रख लो। बेहतर प्लेयर फरगन हक है, लेकिन वही बात है भाई, रिसेंट फॉर्म खराब है और India के सामने मैच है, India के सामने मैच है, ये भी आपको देखना होगा, तो क्या आप बेहतर कर पाएंगे, थोड़ा सा मुश्किल है। सेफ जाना मैंने आपको बता दिया, सेफ मॉस्टेरी है, थोड़ा सा रिस्क लेना है तो फरगन हक को रख सकते हो। नाइगर सुल्ताना के बारे में बात करें, बेहतरीन प्लेयर, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस, चौदह सौ रन है, छब्बीस का एवरेज, बहुत बड़े बड़े पारी खेल जाती हैं भाई। बांग्लादेश हमने देखा है कई बार सौ के सौ के या एक सौ बीस के आसपास ऑल आउट हो जाती है, लेकिन उसमें नाइगर सुल्ताना के पचास साठ रन होते हैं, बहुत बार ऐसा मैंने देखा है, तो इनको बिल्कुल भी तरीके से इग्नोर मत करना। इकतीस रन बनाए, सात रन बनाए, सेवेंटी फाइव, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है और आज के मैच में भी उम्मीद कर रहा हूँ कुछ ना कुछ तो इनके बल्ले से आने वाला है, कुछ ना कुछ तो आने वाला है। बांग्लादेश कितनी भी वीक हो, ये प्लेयर स्ट्रॉन्ग है, ये प्लेयर स्ट्रॉन्ग है, मैंने बहुत बार देखा है बड़ी बड़ी टीमों के सामने भी भाई बहुत बढ़िया इन्होंने स्कोर किया है। तो सुल्ताना हमारी टीम में रहना चाहिए, ग्रैंडली में एक टीम है, वाइस कैप्टन भी आप रख लेना, हो सकता है बांग्लादेश कि कोई और बैट्समैन ना चले, सुल्ताना के बल्ले से एक और बार पचास हमें देखने को मिले। मुर्शिदा खातून की बात करें, बीस का एवरेज है, बैटिंग ऑर्डर नीचे है, नीचे बैटिंग ऑर्डर है तो मौका तो हालांकि मिल जाएगा क्योंकि बांग्लादेश के विकेट्स तो गिरेंगे ही, लेकिन फिर भी मैं अपनी टीम में ट्राई नहीं कर रहा हूँ भाई, India के बैट्समैन भी तो लेने हैं, India के बैट्समैन भी लेने हैं जिनके चांसेस है थोड़ा सा बेहतर करने के। चलिए आगे बढ़ते हैं, सीधा हम बात कर लेते हैं रितु मोनी के बारे में। एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा, फिफ्टी थ्री मैचेस, बीस विकेट निकाले हैं, ग्यारह का एवरेज, बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देंगी, लेकिन कई बार मजाक हो जाता है कि भाई टीम के पास ऑलरेडी पाँच से छः बॉलर्स हैं, तो क्या रितु मोनी को उतने ओवर मिलेंगे, तो रितु मोनी को कई बार ओवर्स नहीं मिलते हैं, तो यार रिस्की रहेंगे, रिस्की रहेंगी। बैटिंग आप देख लो, ग्यारह का एवरेज है, ज़्यादा बेहतर तो नहीं है, पचास आठ पचास मैचेस के ऊपर खेले, सिर्फ तीन सौ रन है, सिर्फ तीन सौ रन है, तो अगर रन भी करेंगे तो कितने कर सकती हैं भाई, तीस से चालीस रन मैक्स टू मैक्स कर सकती हैं। तो इससे अच्छा हम एक एक्स्ट्रा बॉलर ले लें जो अगर पूरे चार ओवर्स डाले तो एक विकेट डेफिनेटली अगर उसको मिल जाए तो भाई पॉइंट उतना ही होगा, या दो विकेट ले जाएगा तो पचास के ऊपर ही पॉइंट हो जाएंगे। तो रितु मोनी बॉलिंग से थोड़ा रिस्क लग रहा है, बॉलिंग करेंगी या नहीं करेंगी, और अगर आप बॉलिंग देखोगे तो भाई पचास मैचेस में बीस विकेट है, कुछ बहुत खास बॉलिंग नहीं है, तो मैं नहीं रख रहा हूँ। आपको अगर सेफ जाना है, अगर आपको बांग्लादेश का एक्सपीरियंस प्लेयर ही ट्राई करना है तो फिर आप रितु मोनी को रख लो, मेरी टीम में फिलहाल नहीं है क्योंकि बॉलिंग नहीं कर रही है। रुबैया खान के बारे में बात करें, छः मैचेस केवल खेले हैं, आठ विकेट निकाले हैं, छः का एवरेज, और अगर आप पिछले कुछ मैचेस देखोगे एक विकेट पक्का निकाला है, एक विकेट पक्का निकाला है, और यंग है, अंडर नाइनटीन में मैंने इनको देखा है, काफ़ी बढ़िया करते हुए नजर आ रही हैं। India India स्पिनर्स के सामने थोड़ा सा फंसती भी है, तो रुबैया खान को आप अपनी टीम में रख सकते हैं, स्मॉल लीग में भी रख सकते हो। सिलेक्शन परसेंटेज छः परसेंट है क्योंकि लोग इनके बारे में जानते नहीं है, जानते नहीं है तो आप फायदा उठा सकते हो, रख सकते हो। लास्ट मैच न्यूजीलैंड और श्रीलंका वाला कैस्परेक, अगर आपको याद होगा वीडियो के अंदर बोला था कि अगर खेलती हैं और खासकर फर्स्ट बॉलिंग करती है न्यूजीलैंड तो आप अपनी टीम में रख सकते हो, डेफिनेटली कुछ करेंगे भाई। दो विकेट ले गई, दो विकेट ले गई, बहुत सारे लोगों ने मिस किया था, लेकिन वीडियो देख लिया तो काफ़ी सारे लोगों ने टीम में भी रख लिया था। ग्रैंड लीग में जिसने कैप्टन किया उसने काफ़ी बढ़िया किया होगा, काफ़ी बढ़िया किया होगा। ऐसा ही मैं आज रुबे रुबैया खान के बारे में बोलूँगा, रबैया खान जो भी आप इसको रीड करें, इनके चांसेस हैं कुछ ना कुछ आज के मैच में भाई, कुछ ना कुछ है, और मैं कोशिश करूंगा इनको अपनी टीम में लूं। ऐसा नहीं है कि India के विकेट्स नहीं गिरेंगे, India के विकेट्स गिरेंगे, स्पिनर्स पे India भी फंसती है। नेक्स्ट बात करें फातिमा खातून, सत्तर मैचेस चालीस विकेट, एक्सपीरियंस ज़्यादा, एक आध दो विकेट ले सकती है अगर फर्स्ट बॉल आती है तो।
फर्स्ट बॉल नहीं आ रही है तो फिर India के कम विकेट्स गिर रहे हैं, चेसिंग में कम विकेट्स गिरेंगे, फर्स्ट बैटिंग India की आ रही तो ज़्यादा विकेट्स गिरेंगे, इसका मतलब फर्स्ट बॉलिंग में बांग्लादेश विकेट्स ले जाएगी। तो फर्स्ट बॉलिंग में बांग्लादेश के थोड़े बॉलर ट्राई करना। फातिमा खातून एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, आप अपनी टीम में रख सकते हैं। नाहिदा अख्तर बांग्लादेश की सबसे बेस्ट बॉलर, 64 मैचेस में 74 विकेट्स निकाले हैं। ये भी स्पिनर है भाई, ये भी स्पिनर है, और बांग्लादेश में देखोगे 4 से 5 स्पिनर बहुत ही कमाल के, तो India के लिए इतना आसान मैच नहीं होने वाला है। और India के पास अगर आप देखोगे उतने स्पिनर्स नहीं है, उतने स्पिनर्स नहीं है क्योंकि मैंने स्क्वाड जो देखा है उसमें हमें दीप्ति शर्मा सिर्फ देखने को मिल रही है, स्पिनर देविका वैद्या है, और इसके अलावा मुझे कोई ज़्यादा खास स्पिनर नहीं दिख रहा। हरमनप्रीत कौर कुछ ओवर्स डाल सकती हैं, बाकी स्पिनर उतने ज़्यादा India के पास नहीं है, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम जरूर होगी। बाकी यहाँ पे बहुत सारे स्पिनर्स भरे पड़े हैं, आप देख सकते हैं। नाहिदा अख्तर भी अच्छी बॉलर है, कुछ ना कुछ विकेट्स ले जा सकती हैं, आप अपनी टीम में बिल्कुल रख सकते हो। बांग्लादेश की बैटिंग में तो दम नहीं है, बांग्लादेश की बॉलिंग ठीक है, बांग्लादेश की बॉलिंग कंपेरेटिवली ठीक है। चलिए संजीदा अख्तर की बात करें, 16 मैचेस 15 विकेट, एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है, और एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है तो मैं तो भाई स्मॉल लीग में ट्राई नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि हम फिर सारे बॉलर्स बांग्लादेश के ले लें ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। India के बॉलर्स भी लेने पड़ेंगे नो डाउट। India के बॉलर्स अगर हम आप बॉलिंग सेक्शन में देखोगे India के पास अच्छी बॉलिंग है, लेकिन स्क्वाड क्या है भाई, मैच में किन को मौका मिल रहा है, इस सीरीज़ के लिए किन को चुना गया भाई, उस पर भी डिपेंड करता है। उतने बेहतर मुझे बॉलर्स नज़र नहीं आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम बात करें नेक्स्ट तृष्णा के बारे में, 5 मैचेस में 5 विकेट, फर्स्ट बॉल में ग्रैंड लीग में ट्राई करना, लीग में नहीं रखना है। चलिए सारे प्लेयर्स के बारे में हमने बात कर ली, और यहाँ से कौन सा इंपॉर्टेंट प्लेयर है शोरना अख्तर के बारे में दोस्तों अगर हम बात करें, 4 मैचेस 2 विकेट 14 का एवरेज, बैटिंग अच्छी है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आपने देखा होगा काफ़ी बढ़िया हाइट है, और साथ ही साथ बैटिंग अच्छी है, बैटिंग थोड़ी ज़्यादा बेहतर है, बॉलिंग में भी शायद विकेट मिल जाए अगर खेलती हुई नजर आती है तो। मारूफा अख्तर आप देख सकते हो 6 मैचेस में 7 विकेट निकाले हैं। इन प्लेयर्स के बारे में भी मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि फर्स्ट मैच है, फर्स्ट मैच है मतलब हो सकता है इनमें से भी किसी को मौका मिल जाए, क्योंकि फर्स्ट मैच में हम देखते हैं कई बार हम जो सोचते हैं उसके अलावा भी कुछ प्लेयर्स को मौका मिलता है। सुल्ताना खातून 2 मैचेस 1 विकेट, नहीं करना है ट्राई। बाकी कोई और है क्या? बाकी आप देख सकते हो सलमा खातून बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर, और सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस अगर मैं बात करूँ 94 मैचेस 84 विकेट्स, बढ़िया स्पिनर, साथ ही साथ बैटिंग भी करके देंगी, बैटिंग भी कर लेती हैं, ठीक बैटिंग कर लेती हैं, 15 का एवरेज अच्छा है, तो अगर खेलती हैं खेलती हैं तो आप अपनी टीम में रख सकते हो, खेलती हैं तो अपनी टीम में रख सकते हो। और भाई एक और स्पिनर, एक और स्पिनर, और स्पिनर बहुत सारे हैं, तो आप अगर बांग्लादेश की टीम में इनको मौका मिल रहा है खेलने का तो फर्स्ट बॉल में आप रख सकते हैं। चलिए शती रानी की बात करें, स्टैट्स कोई इनके फाउंड नहीं है भाई, मैचेस नहीं खेले इंटरनेशनल। लता मंडल बढ़िया प्लेयर है, 10 का एवरेज है, लेकिन टीम में ट्राई नहीं करेंगे, बॉलिंग मिलती नहीं है और बैटिंग उतनी बेहतर नहीं है, 10 का एवरेज काफ़ी कम होता है। शारमीन अख्तर 16 मैचेस 10 का एवरेज, नहीं करना है ट्राई। तो यहाँ से दोस्तों मैंने आपको बता दिया कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है, कौन से प्लेयर को हमें ट्राई करना है। बाकी मैं आपको टीम भी ओपन करके बताऊंगा तब भी और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। अब India की पॉसिबल 11 के बारे में बात कर लेते हैं। बॉलिंग सेक्शन पर आप नज़र डालना, बॉलिंग सेक्शन के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये पॉसिबल इलेवन है, कुछ भी चेंजेस हो सकते हैं भाई, फर्स्ट मैच है तो एकदम कंफर्म तो नहीं है कि यही पॉसिबल इलेवन या प्लेइंग इलेवन होगी। कोई भी चेंज होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, आप ज्वाइन कर लेना। बाकी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कोई भी अगर चेंजेस होता है, जहां तक मुझे लग रहा है एक आध दो चेंजेस हो सकते हैं, एक आध दो चेंजेस हो सकते हैं, और फिर उसके बाद अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा। अब India के पास देख लो स्पिनर्स कौन कौन है। India के पास अगर आप स्पिनर देखोगे तो पहला नाम तो दीप्ति शर्मा है, right arm orthodox, right arm orthodox, Devika Vaidya left leg spinner. बाकी नेक्स्ट अगर आप देखेंगे स्पिनर ही नहीं है भैया, स्पिनर खत्म हो गए, स्पिनर खत्म हो गए, यही तो प्रॉब्लम है यार। बांग्लादेश में मैच है, पिच स्पिनर्स को सपोर्ट कर रही है, और बांग्लादेश में आप देखते भी हैं कि स्पिनर्स काफ़ी बढ़िया करते हैं। आप बांग्लादेश अफगानिस्तान का मैच जो अभी चल रहा है उसको अगर आपने देखा हो तो स्पिनर्स बहुत बेहतर कर रहे हैं, स्पिनर की चॉइसेस ही नहीं है, चॉइसेस ही नहीं बची हैं, इसलिए मुझे लग रहा है शायद प्लेइंग इलेवन में एक आध दो चेंजेस अगर कोई स्पिनर अवेलेबल हो उनके स्क्वाड में India के तो खेलता हुआ नजर आ सकता है, या हरमनप्रीत कौर से भी एक आध दो ओवर एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि स्पिनर्स बढ़िया करेंगे और ज़रूरत पड़ेगी, स्पिनर्स की ज़रूरत पड़ेगी तो हरमनप्रीत कौर भी एक ठीक स्पिनर है, बढ़िया स्पिनर है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं रिसेंट फॉर्म के बारे में। सबसे पहले शेफाली वर्मा। शेफाली वर्मा को अगर आप देखें तो भाई छप्पन मैचेस में चौबीस का एवरेज है, छः विकेट्स निकाले हैं, बढ़िया प्लेयर हैं। और आप जनरली शेफाली वर्मा को देखते हैं अटैकिंग शॉट्स खेलते हुए, और अटैकिंग शॉट्स जो भी बल्लेबाज शुरुआत में खेलता है तो थोड़ी सी पॉसिबिलिटी आउट होने की भी रहती है, लेकिन इसके बावजूद टीम में रखना है। प्लेयर बहुत लाजवाब है, कुछ ना कुछ तो कर ही जाएंगी भाई। शुरुआत में बीस रन अगर दस एक बॉलों में बना गए और आउट भी हो गए तो कोई लॉस नहीं है, टीम में डेफिनेटली रखना है। साथ ही साथ अगर मैं आपको बताऊं तो वाइस कैप्टन की डिफरेंट चॉइस है, वाइस कैप्टन की थोड़ी सी डिफरेंट चॉइस है। क्यों? क्योंकि आज मुझे दिख रहे हैं कुछ ओवर्स, कुछ ओवर्स दिख रहे हैं, बॉलिंग उतनी बेहतर नहीं की है, सिर्फ छः विकेट निकाले, लेकिन आज के मैच में मुझे ओवर्स की पॉसिबिलिटी दिख रही है, कुछ ओवर्स डालेंगे और हो सकता है एक दो विकेट उसके अंदर निकाल के ले जाएं। तो वाइस कैप्टन अगर आप रखना चाह रहे हो शेफाली वर्मा को रख सकते हो, टीम से बिल्कुल भी मिस मत करना। स्मृति मंधाना के बारे में बात करें, एक सौ सोलह मैचेस और अट्ठाईस सौ रन, सत्ताईस का एवरेज, बहुत ही बेहतर बैट्समैन, बैटिंग बहुत ही अच्छी है, बॉलिंग तो करती नहीं है, बाकी आप एवरेज भी देख सकते हो, एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। बांग्लादेश में किसी भी प्लेयर के पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे एक सौ सोलह मैचेस में अट्ठाईस सौ रन है, ठीक ठाक रन है, सत्ताईस का एवरेज, बहुत बेहतर बैट्समैन है, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक चल रहा है, तो आपको टीम में बिल्कुल रखना है, टीम में आप बिल्कुल रख सकते हैं। बाकी आज के मैच में मुझे थोड़ा सा डर लग रहा है, अगर बांग्लादेश की जो कैप्टन है अगर थोड़ा सा अपना दिमाग लगाएं तो भाई स्मृति मंधाना के सामने स्पिनर आ सकता है, और मुझे पूरे पूरे चांसेस लग रहे हैं कि स्पिनर सामने आएगा। स्मृति कई बार स्पिनर्स के आगे फंसते हुए नजर आती है, आपने डब्ल्यू पी एल में भी देखा, इंटरनेशनल मैचेस में भी देखा, तो स्मृति का थोड़ा सा डर है, इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन मैं नहीं करूंगा। टीम में डेफिनेटली आप रख सकते हैं, अगर आपको रिस्क लेना है तो वाइस कैप्टन रख सकते हो। मेरी टीम की भाई कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं होंगी, टीम में मैं रखूंगा। बांग्लादेश के पास बहुत सारे स्पिनर है, बहुत सारे स्पिनर्स हैं, चार से पाँच स्पिनर हैं, और शुरुआत में भाई फर्स्ट या सेकंड ओवर तो स्पिनर से आने वाला है, तो मंधाना के चांसेस थोड़े से कम है कि बहुत बेहतर करें, कुछ रन कर जाएंगी, टीम में रहेंगी। और ग्रैंड लीग में कैप्टन करना है तो कर लो, स्मॉल लीग में नहीं करना है। यस्तिका भाटिया चौदह का एवरेज, ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, बाकी डब्ल्यू पी एल में आपने देखा डब्ल्यू पी एल में काफ़ी अच्छा किया है, तो आपको यस्तिका को टीम में रखना पड़ेगा। क्यों रखना पड़ेगा? क्योंकि बैटिंग ऑर्डर ऊपर है भाई, बैटिंग ओवर वन डाउन है। अगर बैटिंग ऑर्डर मैं देखता थ्री या फोर डाउन होता तो फिर चेसिंग में मैं ड्रॉप कर देता, चेसिंग में ड्रॉप कर देता शायद बैटिंग नहीं आती, लेकिन वन डाउन है तो यार फर्स्ट इनिंग में भी बैटिंग आ जाएगी, सेकंड में भी आ जाएगी, और प्लेयर अच्छी हैं, प्लेयर अच्छी हैं तो यार संभल के खेलती हैं, ऐसा नहीं कि भाई हर को शॉट लगा के आउट होंगे, संभल के खेलते हैं तो टीम में फिर मैं रखने वाला हूँ। जैमिमा के बारे में बात करें, प्लेयर बहुत ही लाजवाब, उनतीस का एवरेज पूरी टीम के अंदर, दोनों टीम के अंदर सबसे बेहतर एवरेज जैमिमा का है। बाकी आप देख सकते हैं सत्रह सौ रन बनाए। रिसेंट फॉर्म बहुत ही ख़राब है, रिसेंट फॉर्म तो बहुत ज़्यादा ख़राब चल रहा है, आपने देखा भी होगा जो वर्ल्ड कप वाले मैचेस थे उनमें तो अच्छा किया था, उसके बाद भी शायद एक आध दो सीरीज़ जो हुई हैं उनमें कुछ भी नहीं किया है। तो जैमिमा का क्या करना है, फर्स्ट बैट में रख लेना, चेजिंग में मत रखना क्योंकि चेजिंग में थोड़ा सा कम मौका रहेगा, हो सकता है भाई ऊपर के बैट्समैन ही चेज कर जाएँ या हरमनप्रीत कौर थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करने आ जाएँ, तो चेजिंग में नहीं रहेंगी, फर्स्ट बैट में मेरी टीम में रहेंगी। हरमनप्रीत कौर की बात करें, एक सौ इक्यावन मैचेस, बत्तीस विकेट, अट्ठाईस का एवरेज, बहुत बढ़िया प्लेयर, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर। बाकी आप देखोगे बॉलिंग नहीं कर रही भाई, बॉलिंग काफ़ी टाइम से नहीं कर रही हैं और आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ यार एटलीस्ट आप दो ओवर्स डालने आए, दो ओवर्स डालने आए क्योंकि टीम को स्पिनर्स के आज के मैच में जरूरत पड़ेगी, क्वालिटी स्पिनर्स की। आप बढ़िया बॉलिंग करती हैं, बत्तीस मैचेस, बहुत टाइम से तो बॉलिंग की नहीं है, तब भी जाके इतने विकेट्स भी हैं, ठीक ठाक विकेट्स हैं, बैटिंग अच्छी है और सिर्फ बैटिंग अगर कर रही हैं तो फर्स्ट फर्स्ट बैट में थोड़ी बढ़िया चॉइस होंगी वाइस कैप्टन की, सेकंड बैट में मत करना कैप्टन वाइस कैप्टन क्योंकि फिर हो सकता है भाई बैटिंग ही करने को मौका ना मिले। चलिए आगे बढ़ते हैं, देविका वैद्या के बारे में बात करें, तेरह मैचेस छः विकेट, बाईस का एवरेज, आप अपनी टीम में रख सकते हैं। बैटिंग से उम्मीद मत रख मत रखना, बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, फर्स्ट इनिंग में भी थोड़ी सी कमी पॉसिबिलिटी है, बाकी ओवर्स के चलते आप रख सकते हो, एक से दो ओवर तो जरूर मिलेंगे, एक से दो ओवर मिलेंगे, चार ओवर कहना भाई बहुत ही मुश्किल है क्योंकि देविका वैद्या के कई बार ओवर्स कटते हैं, या तो देविका वैद्या के कटते हैं या आप देखते हैं पूजा वस्त्रकार के कटते हैं, कई बार दोनों को दो दो ओवर मिलते हैं या किसी को एक मिलता है, किसी को तीन मिलते हैं, किसी अगर कोई एक अच्छा कर रहा है तो उसको पूरे चार भी मिल जाते हैं। तो देविका वैद्या को टीम में रख लो, कैप्टन वाइस कैप्टन मत करो। बाकी ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में ड्रॉप भी कर देना और अगर स्मॉल लीग में नहीं लेना चाह रहे हो तो फिर बांग्लादेश का एक्स्ट्रा स्पिनर ले सकते हो जिसकी गारंटी हो पूरे चार ओवर्स डालें। चलिए दीप्ति शर्मा की बात करें, 92 मैचेस 102 विकेट, सबसे ज़्यादा विकेट दोनों टीम के अंदर दीप्ति शर्मा के ही है। बाकी आप देख सकते हो बैटिंग थोड़ा सा प्लस पॉइंट है, पिछले कुछ मैचेस में अगर हम देखें बैटिंग ऑर्डर नीचे है, बहुत ज़्यादा नीचे है, तो बैटिंग से उम्मीद रख के मैच चलना। बॉलिंग अगर फर्स्ट बॉलिंग आती है तो दीप्ति शर्मा आपकी टीम के कैप्टन होना चाहिए, इंडिया की फर्स्ट बॉलिंग आती है, फर्स्ट बैटिंग आती है तो फिर आप दूसरा भी सोच सकते हो, दूसरे प्लेयर के बारे में भी सोच सकते हो क्योंकि सेकंड इनिंग में हो सकता है बांग्लादेश के भी थोड़े से कम विकेट गिरे, हालांकि सेकंड इनिंग में भी आप कर ही सकते हो, बांग्लादेश के सेकंड इनिंग्स में भी विकेट्स गिरेंगे। चलिए पूजा वस्त्रकार की बात करें, सैंतालीस मैचेस तीस विकेट, बढ़िया बॉलर, साथ ही साथ बैट्समैन भी अच्छे हैं, बैट्समैन भी अच्छे हैं, लेकिन लास्ट कुछ मैचेस देखोगे भाई कभी बॉलिंग मिलती है और कभी बॉलिंग नहीं मिलती है, कभी बॉलिंग मिलती है कभी नहीं मिलती है, ये किसी को नहीं पता भाई किस मैच में बॉलिंग मिलेगी। लेकिन आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ थोड़े से कम ओवर्स होंगे। कम ओवर्स क्यों होंगे? पेसर्स को उतना सपोर्ट नहीं है, पेसर्स को उतना सपोर्ट नहीं है, स्पिनर्स को सपोर्ट है। तो यहाँ पे हरमनप्रीत कौर को भी जब मैच स्टार्ट होगा तो समझ आ जाएगा, अगर ऑफिशियल पिच रिपोर्ट स्पिनर्स को सपोर्ट कर रहे तो ही। तो फिर पूजा वस्त्रकार के थोड़े से कम ओवर होंगे। रिसेंटली मैचेस में देखो भाई ओवर्स मिले भी नहीं है, सिर्फ बैटिंग मिलती है। तो फर्स्ट बॉलिंग अगर आ रही है तो कुछ ओवर्स तो फिर मिल ही जाएंगे, एक दो तो एटलीस्ट मिल ही जाएंगे। तो हम रखेंगे टीम में, सेकंड बॉलिंग में नहीं रखेंगे, नहीं रखेंगे। क्यों नहीं रखेंगे? बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, बैटिंग अच्छी है, बाकी बॉलिंग की गारंटी नहीं भाई, गारंटी नहीं है आज के मैच में, तो फिर रिस्क रहेगा। अंजलि शर्वानी की बात करें, पाँच मैचेस तीन विकेट, एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है, फर्स्ट बॉल में आप रख सकते हैं। मेघना सिंह नौ मैचेस चार विकेट, ये देख लो इंडिया का जो बॉलर है ना, मेन तीन ये बॉलर हैं, तीन बॉलर जो मेन खेल रही हैं उनके स्टैट्स देख लो, दो मैचेस जीरो विकेट, नौ मैचेस चार विकेट, पांच मैचेस तीन विकेट। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ बांग्लादेश की बॉलिंग थोड़ी सी बेहतर है आज के मैच में, इंडिया की बॉलिंग में उतना दम हमें नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ दीप्ति शर्मा को हटा दें तो। चलिए ये सारे प्लेयर्स के बारे में बात कर ली। कौन कॉमन जीएल कैप्टन होगा? कॉमन जीएल कैप्टन से मेरा मतलब है अगर मैच लास्ट मैच के अकॉर्डिंग ही होता है या कैप्टनसी परसेंटेज के अकॉर्डिंग होता है तो फिर नॉर्मल जो कॉमन जीएल कैप्टन है, जो बेहतरीन प्लेयर है, बॉलिंग बैटिंग दोनों से मौका है, वही आपको कैप्टन बनते हुए नजर आएंगे। पहला नाम आ रहा है दीप्ति शर्मा, लगभग 30 से 40 परसेंट तो आसानी से इनकी कैप्टनसी परसेंटेज होगा और सही भी कर रहे हैं भाई, गलत नहीं कर रहे हैं, सब लोग सही कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? बॉलिंग बहुत ज़्यादा बेहतर है और बैटिंग से मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि भाई बैटिंग तो शायद ना आए, शायद ना आए, बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है, बहुत नीचे है, फोर्थ या फिफ्थ डाउन आएंगी तो बैटिंग से चांसेस थोड़े से कम है। बाकी बॉलिंग से विकेट ले जा सकती हैं और कई बार पावर प्ले में भी ओवर डालती हैं, फर्स्ट या सेकंड ओवर भी डालने आ जाती हैं और साथ ही साथ आप देखते हो डेथ ओवर्स भी डालती हैं, तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि कैप्टन यही बनते हुए नजर आए। बाकी स्मृति मंधाना को काफ़ी लोग कर रहे हैं, शेफाली वर्मा को कर रहे हैं और मेरा मन इन दोनों के साथ नहीं है कैप्टन करने का। ग्रैंड लीग में जरूर मैं कुछ टीम्स के अंदर बिल्कुल रखूंगा क्योंकि ग्रैंड लीग में पॉसिबिलिटी होती है यार, अगर आपकी सेकंड बैटिंग आ गई, सेकंड बैटिंग आ गई और बांग्लादेश ने अस्सी से सौ ही रन बनाए तो हो सकता है दोनों चेस कर जाएँ और चालीस चालीस पचास पचास रन बना जाएँ, इसलिए इनको कुछ टीम्स को आपको कैप्टन करके रखना है। डिफरेंट जीएल कैप्टन की बात करें, हरमनप्रीत कौर फर्स्ट बैट में रख सकते हो, शुरुआत के विकेट अगर इंडिया के जल्दी गिरते हैं, पॉसिबिलिटी है बांग्लादेश की बॉलिंग तगड़ी है तो फिर हरमनप्रीत कौर की बैटिंग आएगी और अच्छा स्कोर कर सकती हैं। सुल्ताना, सुल्ताना को इग्नोर मत करना, बांग्लादेश से एक ही प्लेयर मुझे नजर आ रहा है जिसको कुछ टीम्स में कैप्टन किया जा सकता है, नाइगर सुल्ताना। कई बार देखा है भाई पूरी टीम ऑल आउट हो जाती है सौ के अंदर, लेकिन पचास रन सुल्ताना के होते हैं, बहुत बेहतरीन बैट्समैन है, छब्बीस का एवरेज है। जेमिमा को एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो, फर्स्ट बैट आती है अगर इंडिया की तो। चलिए आगे बढ़ते हैं और लो सिलेक्शन बिग रिवॉर्ड वाले प्लेयर के बारे में बात कर लेते हैं। ये वाला सेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी विनिंग्स के लिए, क्योंकि आज के मैच में अगर आप देखोगे तो डिफरेंट करने को काफ़ी कुछ है, डिफरेंट करने को काफ़ी कुछ है। तो डिफरेंट में हमें किसे ट्राई करना है जो हमें विन करा के दे। भाई डिफरेंट में आपको ऐसे बॉलर को ट्राई नहीं करना जिसको ओवर्स ही ना मिले, डिफरेंट में आपको उसको ट्राई करना है जो आपको ओपोनेंट्स को ना पता हो, जो हमें विन कराने में बहुत ज़्यादा हेल्प करे। तो सबसे पहला नाम आ रहा है पूजा वस्त्रकार, सिलेक्शन परसेंटेज कम है और मेरे अकॉर्डिंग ये थोड़ा सा आप इनको थर्ड नाम की थर्ड प्लेस पे रख सकते हो, थर्ड प्लेस पे रख सकते हो। फर्स्ट बॉलिंग आती है तो ही ट्राई करना, कुछ ओवर्स मिलेंगे, चार ओवर्स तो कंप्लीट होंगे, ये तो मैं नहीं कह सकता भाई, मुझे मुश्किल भी लग रहा है, स्पिनर्स के स्पिनर्स को सपोर्ट है, ये पेसर हैं तो भाई उतने ओवर्स नहीं मिलेंगे। बैटिंग से थोड़ा सा ठीक कर सकते हैं, सिलेक्शन परसेंटेज कम है। रुबैया खान, इन पर दोस्तों आप रिस्क ले सकते हो, कमाल की स्पिनर है, इंडिया स्पिनर्स के आगे फंसता है, यंग प्लेयर है और पिछले कुछ मैचेस अगर आप देखोगे छः मैचेस खेले, आठ विकेट निकाले हैं, मतलब हर मैच में एक से दो विकेट तो डेफिनेटली निकाला है। बैटिंग से उम्मीद मत करना, बॉलिंग थोड़ी अच्छी है। फाइमा खातून को आप रख सकते हो, फर्स्ट बॉलिंग आती है तो। ये तीनों दोस्तों आ, आपको फर्स्ट बॉलिंग के अकॉर्डिंग रखना है। बांग्लादेश की आती है तो दोनों के साथ जा सकते हो, इंडिया की आती है तो पूजा वस्त्रकार को आप ले सकते हो। ये हमारे डिफरेंट प्लेयर होंगे जो आज के मैच में हमें विन करा सकते हैं। एक और प्लेयर मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको रखना है, फरगन आग। फरगन आग भी अच्छी प्लेयर है। आ, क्यों अच्छी प्लेयर है? एवरेज काफ़ी बेहतर है, एवरेज अच्छा है, साथ ही साथ एक्सपीरियंस भी अच्छा है। शायद अठारह से बीस का बीस का एवरेज है या शायद ट्वेंटी टू का एवरेज अभी आपने देखा होगा। प्लेयर अच्छी है, रिसेंट फॉर्म खराब है, रिसेंट फॉर्म खराब है, हो सकता है आज के मैच में थोड़ा बढ़िया करके दें। तो ये दोस्तों हमने सारे प्लेयर्स के बारे में बात कर ली। अब हम देख लेते हैं टीम्स मैंने क्या बना के रखी हैं। एक स्मॉल लीग की टीम है, जैसा मैं आपको हमेशा बताता हूँ, बाकी जो दस टीम है ना वो ग्रैंड लीग। चलिए अब हम देख लेते हैं टीम्स। दोस्तों टीम मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्मॉल लीग की टीम है और बाकी अगर आप टीम्स देखेंगे तो बाकी ग्रैंड लीग की टीम है। कंडीशन के अकॉर्डिंग, कंडीशन के अकॉर्डिंग से मेरा मतलब है फर्स्ट बॉलिंग अगर इंडिया करती है तो हमें क्या करना है और अगर फर्स्ट बैटिंग करती है तो हमें क्या करना है। भाई कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको कोई भी टीम प्रोवाइड नहीं करता है, कोई भी नहीं करता है। पहली बात तो ग्रैंड लीग की टीम आपको वीडियो में कोई नहीं देगा और दूसरी बात है अगर देगा भी तो भाई कंडीशन के अकॉर्डिंग नहीं देगा, आपको बस पाँच या छः टीम्स दिखा देगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको कंडीशन के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, जिससे टॉस के बाद अगर मैं आपको टीम ना प्रोवाइड कर पाया तो आप अपने अकॉर्डिंग भी टीम में चेंजेस कर सकें, टीम में चेंजेस कर सकें, क्योंकि आप देखते हैं कई बार लाइनअप बहुत लेट आउट होता है, इसलिए आपको भी सीखना पड़ेगा कि भाई टीम कैसे क्रिएट करते हैं। फर्स्ट बॉलिंग में क्या करना है, फर्स्ट इंडिया की बॉलिंग आती है तो हमें किन प्लेयर्स को रखना है, फर्स्ट बैटिंग अगर इंडिया की आती है तो किन प्लेयर्स को हमें रखना है, सारी टीम्स देखेंगे। उसके पहले अगर आप अभी तक टेलीग्राम चैनल पर नहीं आए तो आप टेलीग्राम चैनल पर आ सकते हैं। क्यों आना है भाई, फाइनल टीम आपको यहाँ पर मिल जाएगी जो आपकी विनिंग्स में भी हेल्प करेगी और साथ ही साथ आपको एक आइडिया भी लग जाएगा। कॉपी करने के लिए मत आओ भाई, कॉपी करना जरूरी नहीं है। अगर आपको अपना, आपने स्टैट्स जान ही लिए भाई, सारे प्लेयर्स के नंबर्स आपके पास है, अगर आपको अपनी टीम बनाना है और मेरे से भी बेहतर टीम बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हो भाई, आपके पास भी अब तो नॉलेज हो गया, मेरे जितना ही नॉलेज हो गया, तो अपनी टीम बनाना है तो अपनी टीम भी बना सकते हो। बाकी एक जो डेमो टीम होती है, जिस टीम के साथ मैं जा रहा हूँ आप उस टीम को भी देख सकते हैं, उसके लिए आप टेलीग्राम पे आ सकते हैं। कुछ इस तरीके की लास्ट मैच में भी टीम थी, ग्यारह प्लेयर्स के साथ मैं आपको टीम प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं, डिफरेंट टीम जाना है तो आप बिल्कुल जा सकते हैं। टेलीग्राम पे बाकी सारे अपडेट्स भी मिल जाते हैं और कई बार मैं आपको जीएल टीम्स भी ट्वेंटी टीम्स, अगर मेरे पास टाइम होता है उस टाइम पे लाइन अप आउट होने के बाद, तो पूरी ट्वेंटी टीम्स भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाती हैं। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। कैसे ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं टीम्स के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ स्मॉल लीग की क्या टीम मैंने बनाई है। स्मॉल लीग की टीम के बारे में अगर हम दोस्तों बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्मॉल लीग की जो टीम है, आ, सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन से हम बात करें तो मेरी टीम में दोनों रहने वाली हैं। दोनों कौन भाई, एन सुल्ताना भी टीम में, यष्टिका भाटिया भी टीम में। दोनों क्यों टीम में? दोनों टीम में इसलिए हैं क्योंकि दोनों के पास बैटिंग का मौका मिलेगा। बांग्लादेश की अगर फर्स्ट बैटिंग आती है तो भी सुल्ताना की बैटिंग आएगी, सेकंड या थर्ड डाउन चेसिंग आती है तो भी आएगी, क्योंकि बांग्लादेश के विकेट्स गिरेंगे। तो फिर सुल्ताना को मैं अपनी टीम में डेफिनेटली रखूंगा और यष्टिका भाटिया को भी अपनी टीम में रखूंगा। यष्टिका भाटिया भी काफ़ी बढ़िया बैट्समैन हैं और वन डाउन बैटिंग कर रही हैं, ओपनिंग नहीं कर रही है, वन डाउन कर रही हैं। एक आध विकेट तो डेफिनेटली इंडिया का भी गिर ही जाएगा फर्स्ट और सेकंड इनिंग में, तो फिर ये कुछ ना कुछ रन करके देंगी। बाकी बैटिंग सेक्शन से बात करें, मंदाना टीम में, रॉड्रिक्स टीम में और शेफाली वर्मा टीम में। शेफाली वर्मा टीम में ये दोनों तो मेरी टीम में दोनों कंडीशन में रहेंगी। बाकी जेमिमा की अगर बात करें, फर्स्ट बैटिंग आती तो ही मैं रखूँगा, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, चेजिंग में हो सकता है मौका ना मिले। फर्स्ट बैटिंग में रखूँगा, फिलहाल मैंने रख लिया है। और क्या चॉइस बन रही है, मॉस्टरी को भी आप रख सकते हैं, लेकिन आज के मैच में मुझे लग रहा है मॉस्टरी फेल होंगे। भाई मॉस्टरी फेल होंगी क्योंकि हम बात करते हैं एक्सपीरियंस की, जब बड़ी टीम आपके सामने है तो जो एक्सपीरियंस प्लेयर होते हैं वो थोड़ा सा बेहतर करते हैं। तो एक्सपीरियंस प्लेयर अगर हम देखें तो यहाँ पे एक्सपीरियंस प्लेयर हमें एक दिख रहा है फरगाना हक, जिनका सिलेक्शन परसेंटेज एक परसेंट है, आप इनको रख सकते हैं। या तो आप किसके साथ जा सकते हैं, या तो आप जा सकते हैं रितु मोनी के साथ, किसी एक को रख लेना। बाकी फिलहाल मेरी टीम में जेमिमा ही है, फर्स्ट बैट नहीं आती तो फिर मैं जेमिमा को नहीं रखूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, हरमनप्रीत कौर टीम में, दीप्ति शर्मा टीम में, सलमा खातून भी मेरी टीम में। क्यों है भाई, सलमा खातून बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर हैं और अगर आप देखोगे तो विकेट्स भी काफ़ी सारे निकाले हैं, स्पिनर भी हैं। और रुबैया खान मेरी टीम में, भाई चार बॉलर्स के साथ, चार ऑलराउंडर के साथ मैं जा रहा हूँ। सिलेक्शन परसेंटेज देख लो यार, ये जो प्लेयर्स होते हैं ना जिनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम होता है, यही हमें विन कराते हैं, यही हमें हमें विन कराते हैं। लास्ट मैच में कैस्पर्स का आपको बताया था न्यूजीलैंड वाले मैच में, नो डाउट भाई फाइनली जाके सभी ने उनको अपनी टीम में रख लिया। काफ़ी सारे लोगों ने वीडियो देख के भी अपनी टीम में रख लिया होगा और फर्स्ट बॉल आ गई थी तो रख लिया था, फर्स्ट बॉल नहीं आती ना हम तो भी अपनी टीम में रखने वाले थे। बाकी आर खान आप देख सकते हो बढ़िया स्पिनर है, अंडर नाइनटीन में खेलती हुई आ रही है, अच्छी बॉलिंग वहाँ पे की है। आज के मैच में मैं उम्मीद कर रहा हूँ, खासकर फर्स्ट बॉलिंग आती है तो रखूँगा, फर्स्ट बॉलिंग नहीं आती है बांग्लादेश की अगर सेकंड बॉलिंग आ रही है तो इंडिया के उतने विकेट्स नहीं गिरेंगे, और उतने विकेट्स नहीं गिरेंगे चेजिंग में तो फिर रखने से ज़्यादा चांस नहीं है। चलिए बॉलिंग सेक्शन से बात करें, एन अख्तर हमारी टीम में और एम सिंह हमारी टीम में, दोनों हमारी टीम में। बाकी अगर आप चाहें तो शर्वानी को रख लें। अब इंडिया के किस बॉलर को रखोगे यार, ये थोड़ा सा कहना मुश्किल है क्योंकि किसी भी बॉलर के पास उतना एक्सपीरियंस नहीं है कि नंबर के बेसिस पे हम कह पाएँ कि इस बॉलर को आप रख लो। तो हम क्या कर सकते हैं ऐसे में, ऐसे में हम ये कर सकते हैं कि उस बॉलर को रख सकते हैं जिसके चार ओवर्स कंप्लीट होंगे, चार ओवर्स कंप्लीट होने गारंटी है उसकी, चार ओवर्स कंप्लीट डेफिनेटली होंगे, उन बॉलर को आप अपनी टीम में रखें। तो शर्वानी के भी चार ओवर कंप्लीट होंगे, एम सिंह के भी होंगे। अगर फर्स्ट बैटिंग इंडिया की आ रही है तो दोनों को रख लेना, फर्स्ट बैटिंग नहीं आ रही है तो फिर आप शर्वानी को रख सकते हो या एम सिंह को रख सकते हो, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप किसी को भी रख सकते हैं। दोनों के नंबर्स ज़्यादा कुछ नहीं बोल रहे हैं तो हम भी भाई ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे। बाकी अगर बांग्लादेश की फर्स्ट बॉलिंग आ रही है तो एफ खातून के साथ भी जा सकते हो, इंडिया के भी कुछ विकेट्स गिरेंगे। चलिए तो यहाँ पे और क्या चॉइस है, और यार इंडिया ने ज़्यादा बॉलर्स को खिलाया ही नहीं है, ज़्यादा जो क्वालिटी बॉलर है, एक्सपीरियंस बॉलर वो वो उसी में नहीं है, स्क्वाड में ही नहीं है, तो फिर चांसेस थोड़े से कम है। यहाँ से दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कैप्टन कौन है। कैप्टन मेरी टीम की दीप्ति शर्मा है, वाइस कैप्टन शेफाली वर्मा के साथ जा रहा हूँ। क्यों जा रहा हूँ, बैटिंग से कुछ रहा, साथ ही साथ बॉलिंग भी मिलेगी, और बॉलिंग मिलेगी तो भाई कुछ ना कुछ विकेट्स, एक आध दो विकेट हो सकता है निकाल दें, बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं है लेकिन पॉसिबिलिटी रहती है कि एक आध दो विकेट मिल जाए, तो फिर मैं वाइस कैप्टन इनको करूँगा। स्मृति मंधाना के साथ काफ़ी सारे लोग जा रहे हैं, मेरा आज बिल्कुल भी मन नहीं है क्योंकि बांग्लादेश के पास बहुत सारे स्पिनर्स हैं, बहुत सारे स्पिनर्स हैं और स्मृति मंधाना स्पिनर्स पर फंसती है। फर्स्ट बैट अगर आती है इंडिया की तो फिर हरमनप्रीत कौर भी बढ़िया चॉइस होंगी। बांग्लादेश से अगर किसी को करना है तो किसे कर सकते हो, एन सुल्ताना को कर लेना, ग्रैंड लीग में जरूर रख लेना, दो से तीन टीम में, दो दो से तीन टीम में रख लेना। कई बार हमने देखा है पचास के ऊपर भी बना जाती हैं भाई, पूरी टीम कुछ नहीं करती, इनके पचास साठ रन होते हैं। ठीक है, स्मॉल लीग की कुछ इस तरीके की टीम हो रही है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
अब मैं आपको ग्रैंड लीग की टीम बता देता हूँ, दस टीमें थोड़ा सा जल्दी कवर करूँगा, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। टीम नंबर टू से लेकर टीम नंबर सिक्स तक इंडिया अगर फर्स्ट बॉल करती है तो हमें इन कॉम्बिनेशन के साथ जाना है। अगर आप बीस टीम बनाते हो तो बीस इसी के अकॉर्डिंग बना लेना, दस टीम लगा रहे हो तो दस भी इसी के अकॉर्डिंग बना लेना। चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पे सबसे पहले इंडिया फर्स्ट बॉल कर रही है तो दीप्ति शर्मा के साथ मैं एन सुल्ताना को वाइस कैप्टन कर रहा हूँ और इंडिया से थोड़े से ज़्यादा बॉलर्स अपनी टीम में रख रहा हूँ। फिर आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने रुबैया खान को हटा दिया क्योंकि सेकेंड इनिंग में कम विकेट्स गिरेंगे या हो सकता है उनको विकेट ही ना मिले, एक भी ना मिले। दीप्ति शर्मा को कैप्टन, एन सुल्ताना को वाइस कैप्टन। क्यों? जो मैंने अभी आपको बताया, एन सुल्ताना कई बार पचास मार जाती हैं तो फिर इनके साथ ये बढ़िया कॉम्बिनेशन होगा। यहाँ पे एक और बार फर्स्ट बॉलिंग अगर इंडिया की आती है तो पूजा वस्त्रकर के कुछ ओवर्स होंगे और हो सकता है भाई कुछ मैच में उल्टा ही हो जाए, हम तो स्पिन फ्रेंडली समझ रहे हैं और मैच में हम देखते हैं ना कई बार स्पिन फ्रेंडली पिच है लेकिन प्लेयर्स ने ही गलती कर दी तो भाई फास्ट बॉलर को भी विकेट मिल जाते हैं और पूजा वस्त्रकर अच्छी बॉलर है तो चांसेस हैं कि अगर स्पिन फ्रेंडली भी है ना तो एक आध विकेट हो सकता है इनको मिल जाए। चलिए Deepti Sharma captain, Pooja Vastrakar vice captain. Next team अगर हम देखेंगे दीप्ति शर्मा कैप्टन और Yastika Bhatia vice captain. Wicket keeping से कुछ पॉइंट्स क्योंकि स्पिनर्स को सपोर्ट है तो विकेट कीपर्स के पास काफ़ी सारे स्टंपिंग कैच आ सकते हैं, साथ ही साथ फर्स्ट डाउन बैटिंग है तो कुछ रन वहाँ से कर सकती हैं। नेक्स्ट टीम आप देखोगे दीप्ति शर्मा के साथ मंदाना को वाइस कैप्टन। एक टीम में मैंने मंदाना को भी रख लिया है वाइस कैप्टन, भाई बिल्कुल रख लिया, काफ़ी सारे लोग जा रहे हैं तो एक टीम में सिर्फ मैं वाइस कैप्टन रख रहा हूँ, ज़्यादा टीम्स में नहीं रखूंगा, मुझे आज थोड़ी सी उम्मीद है कम है। चेजिंग आती है ना, ये चेजिंग के अकॉर्डिंग टीम थी फर्स्ट बॉल इंडिया की, तो चेजिंग में मंदाना थोड़ा ठीक कर सकती हैं। फर्स्ट बैट में मुझे डर लग रहा है कि फर्स्ट बैट में थोड़ा आउट हो सकती हैं। नेक्स्ट टीम अगर आप देखेंगे इंडिया फर्स्ट बैट करती है तो हरमनप्रीत कौर के कुछ रन्स और दीप्ति शर्मा सेकंड इनिंग में कुछ विकेट्स या फर्स्ट इनिंग में कुछ रन्स और आर खान को फिर मैंने अपनी टीम में ले लिया है, कुछ विकेट्स इंडिया के गिरेंगे। नेक्स्ट टीम अगर आप देखोगे दीप्ति शर्मा के साथ यस्तिका भाटिया फर्स्ट बॉलिंग में, फर्स्ट बॉलिंग में स्टंपिंग से पॉइंट और यहाँ से बॉलिंग से पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट टीम अगर हम देखेंगे बैटिंग, सॉरी फर्स्ट बैटिंग के अकॉर्डिंग थी। नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो हरमनप्रीत कौर को कैप्टन और आर खान को एक टीम में सिर्फ वाइस कैप्टन किया, रिस्क लिया है, लेकिन ग्रैंड लीग में आपको कुछ तो अलग करना पड़ेगा अगर आपको ग्रैंड लीग विन करनी है तो आर खान हो सकता है दो से तीन विकेट ले जाएं। एस वर्मा के साथ और मंदाना को वाइस कैप्टन किया है, क्यों किया है? अगर बांग्लादेश फर्स्ट बैट कर रही है और थोड़ा सा लो स्कोर बना रही है, अगर लो स्कोर बना रही है अस्सी से सौ के बीच है तो हो सकता है हमारे ओपनर्स ही स्कोर को चेस करके दे दें, इसलिए दोनों ओपनर्स को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। और इसमें भी एस वर्मा को कैप्टन क्यों किया है? क्योंकि हो सकता है फर्स्ट इनिंग में कुछ बॉलिंग भी डालने को मिले, कुछ ओवर्स डालने को मिले और कुछ ओवर्स करती हैं तो हो सकता है एक आध दो विकेट भी ले जाएं। चलिए दोस्तों ये हमारी टीम्स नहीं, बाकी जो भी कोई अपडेट होगा टॉस के बाद कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर खेलता है या नहीं खेलता है तो वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में भी है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। कोई गलती हो गई तो भाई माफ़ कर देना और कॉमेंट सेक्शन में लिख देना कि सर आपको ये और बेहतर करना चाहिए, तो मैं बिल्कुल उसमें सुधार करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.